Hey guys welcome to my channel DAAWAT. तो चलिए आज हम लोग बनाते हैं परफेक्ट हाफ़ के जी का या आधा किलो का cake. इसमें हमें premix कितना यूज़ करना है, तेल, पानी, सारी चीज़ें कितनी यूज़ करनी है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आप होम बेकर है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पर ना हमने ये चॉकलेट का रेडीमेड premix लिया है। आधा किलो का ये पैकेट है, आपको 100 या 120 रुपीज़ में किसी भी cake मटेरियल शॉप में ये मिल जाएगा आधा किलो का चॉकलेट premix का ये पैकेट। तो इस तरह से हमने इसका वेट भी कर लिया है, देखिए आधा किलो का है ये। तो आज हमें cake बनाना है अगर हाफ़ के जी का, आधा किलो का, तो हमें premix कितना लेना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको ये जो मेजरिंग स्केल है, मशीन है वेट करने की, उसके ऊपर बताकर दिखाती हूँ। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर ये जो बॉल हमने रखा है इसका वज़न हमें माइनस करना है। देखिए ज़ीरो पर हमने ये मशीन कर दी है। अब इसमें हम लोग धीरे धीरे करके इस तरह से ये जो चॉकलेट premix है रेडीमेड वाला, वो हम लोग डाल देंगे। इसके बाद अगर आप लोगों के पास ये मशीन नहीं है तो भी बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, क्योंकि मैं कप से भी आपको कितना इसमें डालना है हाफ़ के जी के लिए वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। अब यहाँ पर लगभग ये 150 या 150 ग्राम के करीब हो चुका है और हमें बस एक से डेढ़ चम्मच इसमें डाल देना है। तो यहाँ पर हो चुका है ये पूरा 170 या 74 ग्राम्स के करीब, तो हमें लेना है 170 ग्राम। अगर आप होम बेकर है ना तो एकदम परफेक्ट नाप लीजिए, बिल्कुल भी आपका नुकसान नहीं होगा। घर पर बनाना चाहते हैं घर वालों के लिए तो आप लोग थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो आपको यहाँ पर 170 ग्राम premix लेना है मेजर करके, और अगर आपके पास मेजरिंग स्केल नहीं है तो आप लोग कप से कितना नापेंगे वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर मैंने 240 ml का ये कप लिया है गाइस। तो आपको ये जो 240 ml का कप है पूरा भर के इस तरह से ये डाल देना है, या थोड़ा सा दो टेबलस्पून और इसमें ऐड कर दीजिए, तो आपका लगभग 170 ग्राम के करीब ये premix हो जाता है। इसमें हम लोग एक से डेढ़ टेबलस्पून के करीब रिफाइंड ऑयल डाल देंगे और पानी कितना डालना है तो यहाँ पर हमने थ्री फोर्थ कप पानी लिया है गाइस। और बस थोड़ा थोड़ा ही हम लोग इसमें पानी ऐड करते जाएँगे। इस तरह से पानी की क्वांटिटी थोड़ी सी कई बार ना कम या ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि कई ब्रांड्स के जो premix है थोड़ा सा कम पानी लेते हैं, कई ब्रांड्स के थोड़ा सा ज़्यादा पानी उन्हें लगता है, तो पानी थोड़ा थोड़ा ही इस तरह से ऐड कीजिएगा। हमने यहाँ पर थ्री फोर्थ कप यानी कि 180 ml के करीब पानी लिया था इस बैटर को तैयार करने के लिए। आज मैंने यहाँ पर ये गुड रिच का चॉकलेट फ्लेवर का premix यूज़ किया है। बहुत ही अच्छा premix है, मैं बिल्कुल भी यहाँ पर प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, लेकिन अच्छा है। बाकी के भी अच्छे हैं, जैसे कि पिल्सबरी का हुआ या चिराग कंपनी का भी बहुत अच्छा है। इस तरह से हमारा बैटर तैयार हुआ है। देखिए थोड़ा सा पानी इसमें से बच गया है गाइस, तो 170 या 160 ml के करीब पानी यहाँ पर लग चुका है। और इसमें बाद में हम लोग ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून के करीब वेनिला एसेंस या चॉकलेट एसेंस। नहीं भी डालेंगे ना तो भी चॉकलेट का पूरा फ्लेवर इसमें आ जाता है।
तो इस तरह से हमें ये बैटर तैयार कर देना है और इस cake को तैयार करने के लिए या बेक करने के लिए हमने cake टिन कौन सा लेना है वो भी बताती हूँ। तो हमें यहाँ पर लेना है छः इंच का ये cake टिन। इसकी हाइट है गाइस और ढाई से तीन इंच तक इसकी हाइट होनी चाहिए ताकि अच्छे से भी हमारा cake फूलेगा तो हमारा cake का बैटर है वो बिल्कुल भी बाहर नहीं जाएगा। बैटर पूरा तैयार होने के बाद हम लोग इस ग्रीस किए हुए टिन में ये सारा बैटर डाल देंगे। तेल से हमने ग्रीसिंग करके बटर पेपर भी इसमें डाल दिया है। तीन से चार बार इस तरह से टैप कर लेंगे और इसे रख देंगे बेक करने के लिए। तो बेकिंग के लिए हमने यहाँ पर ये जो पतीला है, इसे पाँच से सात मिनट के लिए हल्का सा गर्म किया है, प्रीहीट किया है लो फ्लेम पर। अब हम लोग इसमें एक नीचे जाली या स्टैंड रखकर उसके ऊपर ये टिन भी रख देंगे और इसे हमें ढककर पकाना है पूरे 35 मिनट तक। 30 मिनट के बाद आप लोग इसे एक बार चेक करके देख सकते हैं, लेकिन पाँच या सात मिनट कम या ज़्यादा भी हो सकते हैं क्योंकि गैस की फ्लेम के ऊपर इसका बेकिंग टाइम डिपेंड होता है। पूरे 35 मिनट के बाद देख सकते हैं गाइस, हमारा परफेक्ट एकदम एकदम बेकरी जैसा cake यहाँ पर तैयार हुआ है। इसके अंदर हम लोग टूथपिक भी डालकर चेक कर लेंगे। देख लीजिएगा, एकदम परफेक्ट क्लियर आ चुकी है। इसका मतलब है हमारा cake अच्छी तरह से यहाँ पर बेक हुआ है। चलिए हल्का सा ठंडा होने के बाद हम लोग इसे डीमोल्ड कर लेते हैं। डीमोल्ड करने के लिए आपको साइड में इस तरह से चाकू या नाइफ़ की मदद से इसे लूज़ कर देना है इसकी एजेस और बस इसे इस तरह से निकाल लेना है। एकदम परफेक्ट बेकरी स्टाइल ये cake बनता है। आज हमने premix से किस तरह से ये cake बनाना है वो देखा है। अगर आप मैदे से आधा किलो का cake किस तरह से बनाना है वो देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे वो भी बताइए, मैं उसकी भी रेसिपी जल्दी अपलोड करूँगी। तो इसके नीचे का जो बटर पेपर है गाइज, उसे हमने निकाल दिया है और देख सकते हैं कितना बढ़िया सा हमारा ये cake यहाँ पर तैयार हुआ है और अंदर से भी कितना ज़्यादा सॉफ्ट और जालीदार है ये भी आप लोग देख सकते हैं। तो ज़रूर इस तरह से ये हाफ़ के जी का बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम्स आती है कि कितना premix लेना है, कितना ऑयल लेना है, कौन सा टिन लेना है, तो ये वीडियो ज़रूर आपके काम की है। और हाँ, इसके बाद आप लोगों को इसे डेकोरेट करने के लिए क्रीम कितने लगेगी वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो 240 ml का एक पूरा कप भर के आपको यहाँ पर ये Whipped क्रीम लेनी है। इसे अच्छी तरह से इलेक्ट्रिक बीटर से बीट करना है और बाकी शुगर सिरप वगैरह, शुगर सिरप आपको 50 से 60 ml तक आप लोग यूज़ कर सकते हैं इस cake में। आपका परफेक्ट हाफ के जी का, आधा किलो का cake तैयार हो जाता है। क्रीम इस तरह से किस तरह से बीट करनी है उसका भी वीडियो नीचे लिंक मैंने दे दी है, वो भी आप लोग नीचे जाकर देख सकते हैं। तो आई होप गाइज आज का ये मेरा वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और हमारे DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह की एक नई सी वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.